अभी आपने एक दो दिन पहले मिडिया में आई रिपोर्ट देखी होगी, अख़बारों में, टीवी पे काफी कुछ देखने को मिला, एक राज्य की उसमें चर्चा है, और चर्चा क्या है? एक राज्य में कैस फॉर जॉब के गोटा लेकी जांच में, जो बाते बहार निकल करके आई हैं, वो मेरे देश के नवजवानों के लिए बहुत बड़ा चिंता का विशे लेका आई हैं, उस राज्य का क्या पद्दतित हैं? क्या बात उभर करके आई हैं? नोकरी सरकारी चाहिए, तो हर पद के लिए, जैसे होटेल में आप खाना खाए जाए और रेट कार होता है न, हर पद के लिए रेट कार है, रेट कार बताया गया, और रेट कार भी कैसा है? छोटे छोटे गरीवों को लूटा जा रहा है, अगर आप सफाई कर्मी की नोकरी नोकरी चाहिए तो उसके लिए आपको ये rate रहेगा वरक्टाचा में इतना देना पड़ेगा अगर आपको ड्राइवर की नोकरी चाहिए को ड्राइवर की नोकरी के लिए ये rate रहेगा अगर आपको क्लर्क की नोक्री चाहिए, टीचर की नोक्री चाहिए, नर्स की नोक्री चाहिए, तो आपको ये रेट रहेगा आप सोचिए, हर पद के लिए उस राज में रेट कार्ण चला करता है, और कटमनी का कारोबार चलता है देश का नवजवान कहां जाएगा, ये स्वार्थी, राजनितिक दल, जॉब्स के लिए रेट कार्ण बनाते हैं अब देखिये, कुछ दिन पहले, एक और मामला सामने आया था, रेलिवे के एक मंत्री ने, जॉब बडले में गरीब किसानों की जमीने लिख वाली थी, जॉब के बडले में जमीन पढ़ा ली, वो भी केस वियाई में चल रहा है, कौर्ट में चल रहा है, भावियो बेहनो आप देखिये, आपके सामने दो चीजे साफ है, एक तरफ परिवारवादी वो पार्टिया, भाई भतिजा बात करने वाली वो पार्टिया, ब्रस्ताचार में रोजगार के नाम पर देश के नवजवानों को लूटने वाली पार्टिया, जो रेट कार्ड, हर चीज में रे उनका रास्ता है रेट कार्ड, जबकि हम युवाओं के उजवल भविश को सेफगार करने पर काम कर रहे हैं, रेट कार्ड आपकी कावेलियत को, आपके सामर्तों को, आपके सपनों को चूर-चूर कर देते हैं, हम आपके सेफगार में लगे हैं, जो आपके सपनों के लिए जीते हैं, आपके संक्तल्पों को साकार करने के लिए काम कर रहे हैं, आपकी हर इच्छा, आकांच्छा, आपके परिवार की हर इच्छा, आकांच्छा, उसको सेफगार करने में हम लगे हैं,